हलो गाईस वेलकम टू केरी अक्टिविटी चैनल आज के वीडियो में आप देख रहे हैं सुच बोट का डेकोरेशन आप देखी ये मेरा काफी पुराना सुच बोट था इसके चारों और मैंने बॉल पेपर लगाया है और जो यहां से डोरी निक्टी हुई थी उस पर मैंने पर यहां पर बेल और एक फ्लॉवर लगाया है उसकी बाद मेरा सुच बोट कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है इसी तरह से आप भी सुच बोट का डेकोरेशन कर सकते हैं जिससे पुराने से पुराने सुच बोट भी हमारे नियू दिखने लगते हैं और इस बेल को ये आप 2 लिए लगा ही रहनेदये उसके बाद 2 मुनिटके बाद के बाल आद fils आपको इसे काफी अच्छे से ब्रस से ही बिना पाने की सहता के खोड़ासा घिसना है आप चाहें तो इसे कपड़े से भी घिस सकते हैं और आप देखिए ये बलिकुल एकदम से क्लीन हो गया है इसमें कोई भी कालापन अब नहीं है इसी तरहे आप अपने लाइट के बोट क चमका सकते हैं ये मेरी बेटी का एक ट्वाइडला हुआ था जैसे मैंने टूट साइडर टीप लगा के और यहां लगा दिया है और आप देखिए इसका पहले का लूक और अभी का लूक एकदम न्यू लूक हमारा ये दिखने लगा है इसी तरह आप भी और ये मैंने यहा कुछ इस प्रकाल से दिख रहा है आपको मेरी चोटी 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 सी ठीक पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए और सेयर कीजिए बाब बाई जैजिनेंग